अगर मैं दुनिया का कोई भी नमबर उठाऊं और उसकी डिजिट का सम करूँ अगर डिजिट का सम मेरा 9 से डिवाइड होता है तो वो नमबर भी मेरा 9 से डिवाइड होगा यानी कि अगर मैं कैलकुलेटर पे कोई भी रेंडम नमबर लिख लेता हूँ कि यह नंबर 9 से डिवाइड नहीं होगा क्योंकि इसके डिजिट का सम 9 से डिवाइड नहीं हुआ आप मैं कोई दूसरा एक्जामपल लेता हूं आपके सामने 9 6 3 1 8 ओके अब मैं देखता हूं इसका सम कितना आ रहा है अब इसके math की story समस्कें के पीछे के है किया इसका logic है उसे अब हम समस्के है अब इसके proof के लिए एक 3 डिजिट का नमभा ले लेता हूं जिसके unit place पे C है जिसके 10th place पे B है और जिसके 100 place पे A है अगर मैं 10B को फिर से फर्दर ब्रेकडाउन करने की कोशिस पर हो तो 9B प्लस B प्लस C लिख सकता हूँ अब मैं 99A और 9B को अगर एक साथ लिखूँ तो यह आगा 99A प्लस 9B और बचेगा कि अंगर पर simply A प्लस B प्लस C बचेगा अब मैं चाहरा हूँ कि मेरा पूरा नंबर 9 से डिवाइड हो जाए तो मुझे पता है कि जो यह वाला पार्ट है इस वाले पार्ट से अगर मैं 9 common ले लूँ तो अंदर क्या बचेगा फिलाल 9 11A प्लस B बचेगा और पीछे क्या बचेगा A प्लस B प्लस C बचेगा अब मुझे पता है जो मेरा ये वाला पार्ट है वो 9 का multiple तो है अगर ये वाला पार्ट भी मेरा 9 का multiple आ जाए तो मेरा जो पूरा number है वो 9 से डिवाइड हो जाएगा तो इसलिए बोला जाता है कि अगर simply sum अगर कभी भी 9 से divide हो जाए किसी भी number का अगर उसकी जितनी भी digit है उन सारी digit का sum अगर 9 से divide हो जाए तो वो number भी 9 से divide हो जाएगा यह मैंने एक general case लेके चला कि जहां पर मैंने माला 3 digit का है आप इसे 4 digit 5 digit कितनी भी digit का number ले सकते हैं आप आपको समझाया होगा अगर आप वीडियो के एंड तक बनें तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आने वाली वीडियो का इंतजार करिए धन्यवाद